तो नमस्कार, मैं आकाश वर्मा। आज आपको प्रीवियस थ्री ईयर तीन साल पहले 2018, 19 और 21 में जो भर्तियाँ आई थी उनमें क्या मेरिट गया था, ठीक है, और इस बार आप अंदाज़ा लगाइए कि क्या मेरिट रह सकता है, ठीक है। वो तो फ़िलहाल डिपेंड करेगा पेपर के मोड पे कि पेपर कितना कठिन है या सरल है। फिर भी आप देखेंगे कि इसी के आसपास में रेंज में वैकेंसी के ऊपर जो है डिपेंड करता है कि कितनी वैकेंसी है, ठीक है, और कितना। जैसे 2019 में वैकेंसी ज़्यादा थी तो उसमें थोड़ा मेरिट कम गया था। अब इस बार देखिए मेरिट जो है, जैसे वैकेंसी जो है आपका लगभग 2019 के अपेक्षा कम है, तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि मेरिट क्या रह सकता है। अब देखिए ये जो है, पहले मैं आपको दिखा दूं, नीचे देखिए लिखा है ना तेरह पाँच दो हज़ार अट्ठारह। तो इसमें जो जनरल का मेरिट गया था ये गया था 131, लगभग 132, ठीक है। ओबीसी का गया था 120 और अनुसूचित जात का गया था 103 नंबर लगभग, और अनुसूचित जनजात का गया था चौरासी, और स्वतंत्रता सेनानी का गया था लगभग तिरासी, और भूतपूर्व का 108 के लगभग में, ठीक है। ये जो है 2018 का है। अब आइए हम देखते हैं 2019 का। 2019 का जो है, 2019 का देखिए 128 गया था जनरल का, ठीक है, और 105 गया था ओबीसी का, सड़सठ गया था एससी का, और एसटी का गया था बहत्तर, ठीक है। डीएफएफ का गया था इक्यासी और एक्स सर्विसमैन का गया था 105। ये जो है इसमें कई बच्चे ऐसे थे जो कंप्यूटर पास थे, लेकिन उनका टेक्निकल जो है कमज़ोर था, टेक्निकल में उतना अच्छा रिस्पांस नहीं कर पाए थे, तो लास्ट में बाहर हो गए थे, ठीक है, वेरिफिकेशन कराने के बाद, ठीक है। तो आपको बैलेंस बना के चलना है कि टेक्निकल भी अच्छा नंबर आए और कंप्यूटर में पास भी हो जाए, ठीक है। जनरल का लगभग एक सौ उनतीस है देखिए, और ओबीसी। अब आइए देखते हैं आगे 2021। 2021 में वैकेंसी कम थे, लगभग 680 के आसपास था, तो मेरिट देख लीजिए एक सौ उनचास, ठीक है।
जनरल का, और ई डब्ल्यू एस का एक सौ छब्बीस, ओ बी सी का एक सौ सैंतीस, ठीक है। देख लीजिए केवल दस नंबर का फ़र्क है, ठीक है। इतने में बहुत लोग आ जाएंगे, ये दस नंबर बहुत मायने हैं। और एस सी का एक सौ उन्नीस और एस टी का लगभग बहत्तर है मान लीजिए, और एक्स सर्विसमैन का अस्सी और डी एफ एफ का ये जो है सड़सठ दशमलव पाँच पाँच पाँच, ये देखिए दो हज़ार इक्कीस का। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि जब दो हज़ार उन्नीस में भर्ती जो है सत्ताईस सौ था तो मेरिट ये गया था, ठीक है। अब जो है लगभग, ठीक है, तो मेरिट क्या जा सकता है। ये जो मेरिट है वो छः सौ अस्सी के जब था तब था, ठीक है, छः सौ, केवल छः सौ है, ठीक है। तो आप लोग अंदाज़ा लगा लीजिए और पढ़ाई अच्छे से करते रहिए। जो लोग पहले से पढ़ रहे हैं, मतलब कहीं कोचिंग वगैरह कर रहे थे, वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा केवल टेस्ट दें। अलग-अलग जितना भी प्रकार आप मतलब सोच सकते हैं क्वेश्चन के, ये क्वेश्चन एग्जामिनर बना सकता है, उस उस टाइप का अपना क्वेश्चन को सॉल्व करिए, ठीक है। और या, मैं यही कहूँगा कि टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा दीजिए और पेपर को एनालिसिस करिए जो प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, ठीक है। चारों ऑप्शन ज़रूर पढ़ा करिए, चारों ऑप्शन पढ़ के फिर उसको जो उसमें आपको करेक्ट लगे वही लगाना है। ए बी सी डी चारों ऑप्शन पढ़ के ही लगाना है, क्योंकि कई बार रहता है कि लास्ट वाला ऑप्शन सही रहता है, ठीक है।